बहुत समय पहले एक जंगल में तरह तरह के पंछी अपने अपने बच्चों के साथ अपने घोंसले में सुखी जीवन जी रही थी। उसी जंगल में लूसी नाम की एक कबूतरी भी थी। वो अपना कोई व्यापार शुरू कर बहुत सारे पैसे कमाने की सोच रही थी और पैसे कमाने के लिए वो बहुत सारे काम करने की सोचती थी।
हम्म, इस जंगल में मैं नई आई हूँ। अब अपना गुजारा करने के लिए मुझे कोई ना कोई काम तो शुरू करना ही होगा। पर मैं कौन सा काम करूँ? पर मैं क्या करूँ? हाँ, मैं आइसक्रीम की दुकान लगा लेती हूँ। वैसे ही सबको आइसक्रीम खाना बहुत अच्छा लगता है। हाँ, पर अभी तो सर्दी का मौसम चल रहा है। अगर किसी ने रुकावट खड़ी कर दी तो? हाँ, देखा जाएगा। वैसे मुझे भला कौन रोकेगा।
उस जंगल में आइसक्रीम का ठेला लगाने की सोची। उस जंगल में एक चिड़िया का भी परिवार था। बेटा, क्या कर रही हो?
माँ, मैं सोच रही हूँ कि अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर खेल लूँ।
नहीं बेटा, बहुत सर्द पड़ी हुई है, ऐसे में तुम्हें बाहर नहीं जाना चाहिए।
मुझे तो जाने से मना कर रही हो, पर खुद पता नहीं कहाँ जा रही हो।
अच्छा, अगर मैं भी तुम्हारी तरह घर पर रही तो चुगने के लिए दाना कौन लाएगा? मैं खाने के लिए दाने लाने जा रही हूँ। फिर माँ चिड़िया घर का सामान लाने के लिए घर से बाहर निकली। फिर रास्ते में उसे उसकी सहेलियाँ चीचू कवि और छोटू तोती दिखाई दी।
अरे tuni, तुम कहाँ जा रही हो?
मैं घर के लिए कुछ सामान लेने जा रही हूँ। और तुम कहाँ जा रही हो?
मैं भी बस सब्जियाँ लेने गई थी।
हाँ, ना जाने क्यों कमजोरी सी लग रही है।
हाँ हाँ, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। क्या करें? देखो, वहाँ पर एक आइसक्रीम का ठेला लगा है, चलो वहाँ चलते हैं।
फिर तीनों सहेलियाँ चीचू, tuni और छोटू आइसक्रीम खाने के लिए उस ठेले के पास गई।
जी बताइए, आपको क्या चाहिए?
हम तीनों के लिए बढ़िया सी आइसक्रीम दे देना।
जी, ये लीजिए।
अरे वाह, आइसक्रीम तो बहुत अच्छी है।
हाँ, सच कहा, बहुत अच्छी है।
यूं जब वो तीनों आइसक्रीम खा रही थी तब उनके बच्चे बन्नू कौवा, छुटकी चिड़िया और मिट्ठू तोती ने देख लिया।
देखा तुमने, हमारी माएँ हमें छोड़कर कैसे आइसक्रीम खा रही हैं। हाँ, तो अब हम क्या करें?
और क्या, हम भी उनकी तरह छुप छुप कर आइसक्रीम खाएंगे।
यूं छुटकी चिड़िया, बन्नू कौवा और मिट्ठू तोती ने सोच लिया। यूं तय कर अगले दिन जैसे ही tuni Chidiya, चीचू कवि और छोटू तोती काम के सिलसिले घर से बाहर निकली, उनके तीनों ही बच्चे आइसक्रीम के ठेले पर आ पहुंचे।
बताओ बच्चों, तुम्हें क्या चाहिए?
हम तीनों को आइसक्रीम दीजिए ना।
हाँ ठीक है, ये ले लो।
अरे वाह, आइसक्रीम कितना बढ़िया है।
तीनों ने अपनी आइसक्रीम खत्म की और वहां से निकल ही रहे थे।
अरे अरे रुको रुको बच्चों, और एक एक आइसक्रीम खा लो।
ना बाबा, ज्यादा आइसक्रीम खाएंगे तो हमारे घर में हमें मार पड़ेगी। वैसे भी आइसक्रीम सेहत के लिए अच्छी थोड़ी होती है।
अरे अरे, लगता है तुम इस बात से अनजान हो। दरअसल ये बहुत ही सेहतमंद आइसक्रीम है। इसे खाने से तुम्हारा स्वास्थ्य सुधरेगा।
उस ठेले वाले की बात को, लूसी की बात को सच समझकर बच्चों ने ढेर सारी आइसक्रीम खा ली।
<laughs> आज तो बहुत बढ़िया धंधा हुआ मेरा।
लूसी मन ही मन ये सोचकर खुश हो रही थी। वहाँ अगले ही दिन तीनों ही बच्चे बीमारी के चलते अस्पताल में भर्ती हो गए। डॉक्टर बताइए ना, क्या हुआ है हमारे बच्चों को?
लगता है तुम्हारे बच्चों ने बहुत सारी आइसक्रीम खाई है और जुकाम होकर इन्हें बुखार चढ़ गया है।
बेटा चुटकी, तुमने आइसक्रीम कहाँ खाई?
माँ, हमने लूसी के ठेले पर आइसक्रीम खाई। हमने मना किया तो ये कहकर कि ये सेहतमंद आइसक्रीम है, हमें उन्होंने बहुत सारी खिला दी।
बच्चों के ये बताने पर tuni, छोटू और चीचू को लूसी पर बहुत गुस्सा आया। लूसी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने जबरदस्ती हमारे बच्चों को ज्यादा आइसक्रीम खिला दी? आज तुम हमसे बच नहीं पाओगी।
आज तुम्हारी वजह से हमारे बच्चे बीमार होकर अस्पताल में भर्ती हैं।
चीचू कव्वी, छोटू तोती और tuni Chidiya ने लूसी की खूब पिटाई की और वहाँ से चली गई।
ओह, बुरी तरह से मारा। मैं इन तीनों को नहीं छोड़ूंगी।
लूसी ने tuni, छोटू और चीचू से बदला लेने की ठान ली। एक दिन छोटू तोती और चीचू कव्वी किसी काम से बाहर जा रही थी।
अरे वाह चीचू जी, छोटू जी, आइए आइए, यहाँ आइए।
क्या है?
अरे ऐसे चिढ़िएगा मत, मैंने आपके ही कहने पर अब चाय की दुकान शुरू की है। अब मैं किसी को धोखा नहीं दूंगी और ये बदलाव तुम्हारी वजह से ही आया है, इसीलिए मैं तुम्हें मुफ्त में ही चाय देना चाहती हूँ। इसे पी लीजिए।
लूसी कबूतरी ने मीठी बातें कर उन दोनों को बेहोशी की दवाई मिलाई हुई चाय पिलाई, जिसे पीकर छोटू और चीचू बेहोश हो गई।
अभी इनके घर जाकर पैसे गहने सब चुरा लेती हूँ।
लूसी कबूतरी ये सोचकर छोटू और चीचू के घर गई। अरे लूसी, तुम तुम यहाँ क्या कर रही हो? रुक जाओ, मैं अभी तुम्हारी खबर लेती हूँ। tuni ने चालाकी से लूसी कबूतरी को पेड़ से बांधा और उसकी खूब पिटाई की। फिर पुलिस को बुलाकर लूसी को पुलिस के हवाले कर दिया और बेहोश हो चुकी अपनी सहेलियों को भी।
tuni, अगर आज तुमने हमारी मदद न की होती तो हमारा सब कुछ लुट जाता, हम बर्बाद हो जाते। हाँ tuni, तुम्हारा बहुत धन्यवाद।
सही समय पर उनकी मदद करने के लिए चिच्चू और छोटू ने tuni का आभार माना। एक गांव में tuni नाम की चिड़िया रहती थी। उसका एक बेटा था जिसका नाम राजू था। tuni Chidiya की जान उसके बेटे में बसती थी। tuni ने अपने बेटे के नाम पर बहुत सारा धन इकट्ठा कर रखा था और अपने बेटे के लिए वो पैसा पानी की तरह बहाती थी। आज राजू के लिए मैं कुछ खास नाश्ता बनाती हूँ। दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा है, उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि वो पौष्टिक आहार ही खाए। हर दिन अपने लाडले बेटे के लिए नित नए व्यंजन बनाती थी।
माँ, माँ, मुझे भूख लगी है माँ, खाना दे दो ना।
हाँ बेटा, मैं तुम्हारी ही तो राह देख रही थी। मैंने तुम्हारे लिए ब्रेड ऑमलेट बनाई है।
क्या? सर, मुझे तो ब्रेड ऑमलेट बहुत पसंद है।
मैं अच्छे से जानती हूँ कि तुम्हें क्या पसंद है और क्या नहीं।
आ, क्या तुम्हें याद है?
बेटा, तुम किस बारे में कह रहे हो?
इसका मतलब तुम भूल गई।
ऐसी बात नहीं है राजू बेटा, दरअसल तुम किस विषय में कह रहे हो, साफ साफ कहो ना।
माँ, दो दिन बाद मेरी सालगिरह है ना?
अरे बेटा, मैं तो काम में थोड़ा भूल गई थी।
माँ, कोई बात नहीं, पर हाँ, तुम मुझे उपहार देना मत भूलना।
हाँ बेटा जरूर।
ठीक है माँ, मैं खेलने जाता हूँ।
पर अपना ध्यान रखना। राजू चिड़ा खेलने के लिए घर से बाहर निकला और tuni Chidiya घर पर बैठे बैठे सोच रही थी, मैं उसका जन्मदिन धूमधाम से मनाऊंगी, चाहे जितने भी पैसे खर्च हो जाए, मैं उसमें कोई कमी नहीं आने दूंगी। जल्द ही मैं पूरे गांव में उसके जन्मदिन के दावत का ऐलान कराती हूँ। फिर tuni Chidiya ने पूरे गांव भर में इस बात की डुग्गी बजवाई कि उसके बेटे का जन्मदिन है। उस खबर को उसी गांव में रहने वाली चिच्चू कव्वी ने सुना।
यहाँ मेरा एक एक दिन गुजारना भी इतना मुश्किल जाता है, वहीं tuni Chidiya पूरे गांव को उसके बेटे के जन्मदिन पर दावत दे रही है। अगर वो पूरे गांव को न्योता दे रही है तो जरूर उसके पास बहुत सारा धन होगा। मुझे कुछ ऐसा करना होगा जिससे मैं tuni का सारा धन चुरा पाऊं।
यूं चीचू कवि अपने आप में ही सोच रही थी कि तभी उसकी सहेली मही चील,
लगता है कुछ गहरी सोच में डूबी हो।
tuni Chidiya अपने बेटे का जन्मदिन बड़े ही धूमधाम से मना रही है।
हाँ, धनवान लोगों के तो नखरे ही अलग होते हैं, जैसे चाहो वैसे जी सकते हैं। इस गांव में धनवान लोगों में चिड़िया का भी तो एक परिवार है।
अच्छा, तो हमें किसी भी हाल उसका सोना और पैसा चुराना होगा। का कोई उपाय सोचो।
मेरे पास एक उपाय है।
कैसा उपाय?
हम उस tuni Chidiya के बेटे का अपहरण कर लेते हैं, बदले में उससे पैसे मांगेंगे।
इस तरह दोनों सहेलियों ने tuni Chidiya के बेटे का अपहरण करने का प्लान बनाया।
क्या हुआ, तुम मुझे यहाँ क्यों ले आई हो?
दरअसल राजू चिड़ा हर रोज खेलने के लिए यहीं पर आता है, हम यहीं कहीं छिप जाते हैं।
अच्छा ठीक है, ऐसा ही करेंगे।
फिर चीचू कवि और मही चील ने राजू चिड़े को उठाकर अपने साथ ले गए।
हमने राजू का अपहरण तो कर लिया,
आगे क्या करना है?
तुम कोशिश करना कि ये यहाँ से भागकर निकल ना जाए। मैं tuni Chidiya को धमकाकर उससे पैसे लेकर आती हूँ।
फिर चीचू कवि पैसे लेने के लिए tuni Chidiya के पास चली गई। क्या हुआ होगा, अब तक राजू खेलकर घर वापस क्यों नहीं आया होगा? कल उसका जन्मदिन है।
tuni, tuni,
आप कौन हैं?
अनर्थ हो गया, अनर्थ।
क्या हुआ है?
माही नाम की एक दुष्ट चील ने तुम्हारे बेटे का अपहरण किया है। कह रही है कि जब तक तुम पैसे नहीं दोगी वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी। मुझे तुम्हें खबर देने के लिए भेजा है। सच कहूँ तो मुझे ये सब करने में अच्छा नहीं लग रहा, पर कहीं वो मुझे मार ना डाले।
मेरे बेटे की जान खतरे में है। नहीं नहीं, मेरा सब कुछ उसके लिए तो है। ये पूरे दस लाख ले जाओ और मही चील को देकर मेरा बेटा वापस ले आओ।
tuni Chidiya ने बिना सोचे समझे उसे पैसे दे दिए और चीचू कवि उन पैसों को लेकर वहाँ से फरार हो गई। तभी उसके पास छोटू तोती आई।
ये तुमने कितनी बड़ी गलती कर दी, तुमने चीचू को पैसे क्यों दिए?
वो मेरे बेटे की जान बचाने गई है।
नहीं tuni, चीचू बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। वो चीचू ही है जिसने तुम्हारे बेटे का अपहरण किया है।
क्या? अब मैं क्या करूं?
हम जंगल के सभी पक्षी मिलकर उन दोनों अपहर्ताओं को पकड़कर तुम्हारा बेटा छुड़ाएंगे।
फिर जंगल की सभी पक्षी एकजुट होकर चीचू कवि के घर पर धावा बोलने गए। सभी पक्षी ने मिलकर चीचू और मही को एक पेड़ से कसकर बांधा और उनकी खूब पिटाई की और चीचू जो पैसे लेकर गई थी वो भी जब्त कर लिए।